नगर निगम धरमशाला ने विश्यव में सबसे पहले अंडरग्राउंड डस्टवीन स्थापित करने का क्रेडिट अपनी नाम तो कर लिया लेकिन शहर के अंडरग्राउंड डस्टवीन कूडा करकर डालने से पहले खुद ही कच्रा हो गए हैं धरमशाला नगर निगम खेतर के तहद कई बाड़ों में स्थापित कियेगे भूमिगत कूड़ेदान जमीन में धसके हैं और डस्टवीन के लिए बनाए गई टायलों की परत भी तूट गई है इसके चलती नगर निगम धरमशाला के आम सहरी लोग परिशान हो गए हैं इतन पहली राजे के पहली दो बारिशें भी सहर नहीं कर पाए नगर निगम द्वारा स्मार्ट सिटी में चैनी धरमशाला सहर में लोगों की सुबधाओं और कूड़ा कच्रा परबंदन के लिए अंडर ग्राउंड डस्ट वें स्थापित किये गे हैं निगम के 17 वार्डों मे भूमिगत कूड़ेदान स्थापित किये गे हैं के स्थानों में भूमिगत कूड़ेदान का इस्तेमाल भी सुचारू रूप से शुरू कर दिया है के साथ ही नगर निगम के स्मार्ट हाई टेक रग भी कूड़ा कच्रा उठाने के लिए के स्थानों में पहुंच रहा है इसमें नगर निगम धर्मशाला के स्कोह खेल परिशर्व कंड सहीत अन्य बार्डों में अंडरग्राउंड डस्टवीन शतिग्रस्थ हो गए हैं जिससे स्थानिय लोगों और वुद्धी जीवी वर्ग में आक्रोस की स्थिती नजर आ रही है। इबन शहरी विकास मंत्री सुधिर शर्मा ने आते धुनिक परिणाली युक्त स्मार्ट अंडरग्राउंड डस्टवीन लोगों को समर्पित किये थी और शहरी विकास मंत्री सुधिर शर्मा ने विचाल जनसवा को सुंबोधित करते हुए कहा था कि धरमशाला के लिए आज सेंसर वेस्ट डस्टवीन लगे हैं लेकिन पूरे का पूरा शहर जिसमें सेंसर वेस्ट डस्टवीन लगे हूं वो धरमशालों को गौरब प्रापत हुआ है उसके लिए वे धरमशालावासियों को बढ़ाई देते हैं आज का दिन घरमशाला के लिए बहुत महत्वपून दिन है तो कि हास में लिखा जाएगा कि कोई विश्ट में किसी भी शहर को और पूरी तरह सेंसर वी इस डस्टवीन से तवर किया गया तो वो धरमशाला है पूरी दुनिया में करी जगा अन्यों डस्टवीन लगे लेकिन पूरे का फुरा शहर सेंसर वी इस डस्टवीन जिसमें लगे लूब धरमशाला को आज गौरव प्राफ हुआ है इसके लिए में आपको बहुत बहुत मुदाईब वार गौदेता है भासपा परदेश मेडिया से प्रभारी राके शर्मा ने सहरी विकास मंत्री सुधीर सर्मा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि सहरी विकास मंत्री ने चार जून को 12 क्रोड रुपे की लागस से बने अंडरग्राउंड डस्टवीन का उद्गाटन किया और अधिकतर डस्टवीन तूट चुके हैं उन्होंने कहा कि उनको लगता है कि ये बहुत बड़ा गुटाला हो गया है यहां के जो बिधायक हैं धर्मशाला के और मंत्री भी हैं नगर निकाए के उन्होंने उसको धाटन किया और थोड़े दिन के बाद ये एक बारिश हुई और ये पूरे डस्टवीन जो भी लगे थे धर्मशाला में कि मैक्सिमम जो है वो तूट चुके अभी तक लोगों ने पूरा डाला भी नी उन्होंने अपना शौप भी पूरा ने किया ये लगए बारा क्रोड रुपे का कम से कम ये टेंडर अर्ज पित था और मुझे तो लगता है ये बहुत बड़ा एक घुटाला हो गया है इस मुश्ब कार्पूरेशन में पहले नगर निमगम की सफाई का घुटाला अब ये दूसरा घुटाला निकल के सामने आ रहा है उदर जब नगर निगम धरमशाला की उप महापौर दिवेंदर जग्गी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है थोड़ी सी सिवल पर्क में प्रॉब्लम आई है जिसको जल ठीक कर दिया जाएगा उन्होंने कहा कि उन्होंने अभी तक ठेकेदार की पेमेंट नहीं की है उन्होंने कहा पांच वर्ष तक मेंटेनेंस ठेकेदार ही करेगा साथ ही इस मामले को लेकर जाच की जाएगी के उपर आपका क्या कहना है एसा कुछ नहीं है जैसे जो सिवल वर्क है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आई है लेकिन हमने ठेकेदार को गो दिया है और हमने अभी तक ठेकदार की पेमेंट ही किये ठीकदार के साथ जो agreement है उसमें 5 साथ तक वो maintenance ठीकदार ही करेगा और जो sites में जहाँ problem आई है वहाँ पर इनको ठीक कर दिये गया और दो-चार sites जो रही है उनको ठीक कर दिये जाएगा और जो basic underlying discipline है वो बिल्कुल ठीक है सिर्फ सिवर्मर्क में वरान है जो जड़ी ठीक कर दी जाएगी